हाय फ्रेंड्स, कम समय में कम इंग्रेडिएंट्स के साथ आलू और methi ki sabzi आज मैं बनाने जा रही हूँ, तो वीडियो को पूरा एंड जरूर देखिए। यहाँ पे मैंने रख दिया है पैन, डाल दिया दो चम्मच तेल। तेल गरम होने के बाद डाल दिया है एक चम्मच जीरा। जीरा फूटने के बाद डाल देना है एक बड़ा प्याज। प्याज को अच्छे से सौटे करना है, सुनहरा होने तक इसको पकाना है। अब ऐड किया थोड़ा सा कड़ी पत्ता और गैस का फ्लेम मीडियम लो रखना है ताकि ये जले ना। अब ऐड करना है लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट डालने से सब्जी का बहुत टेस्ट आएगा, खाने में बहुत टेस्टी लगेगी आलू और methi ki sabzi. अब इसमें मिलाते हैं कुछ मसाले। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप कम ज़्यादा कर सकते हो। अब मिला लेना है अच्छे से इसको। मसाला भून चुका है। अब ऐड करना है चार उबले हुए आलू। यहाँ पे मैंने चार उबले हुए आलू डाला है। अब इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि मसाला सब में अच्छे से कोट हो जाए।
पॉज करो।
और गैस का फ्लेम मीडियम लो रखें ताकि सब्जी जले ना। अब ऐड करना है एक से डेढ़ चम्मच नमक, या अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप कर सकते हो। मिला लें अच्छे से। अब इसी स्टेज पे हम डालते हैं methi. methi को मैंने धोया, धोकर बारीक काट के इसमें अभी डाला। चार आलू को दो कप methi लगेगी। methi डालने से आलू की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी और खाने में बहुत मज़ा आएगा। ये सब्ज़ी आप रोटी के साथ, फुलकों के साथ या चपाती के साथ भी खा सकते हो और पिकनिक में ले जाए तो मज़ा ही कुछ और है। aloo methi ki sabzi रेडी हो चुकी है। अभी दो मिनट में बनके तैयार होगी। इसको हम एक ढक्कन रखकर फिर से दो मिनट तक पका लेंगे। देखते हैं दो मिनट हो चुके हैं। aloo methi ki sabzi रेडी हो चुकी है सर्व करने के लिए। तो आप भी बनाइए, खाइए और कैसी बनी है आपकी सब्जी मुझे मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कहिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ नए रेसिपी के साथ। वेरी सिंपल है ना आलू और methi ki sabzi. तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना।